Full Bollywood style है बाबा, फुल Bollywood स्टाइल, स्टाइल में रहने का और मस्त Bekaboo करने का। Shalin Bhanot के आज के परफॉर्मेंस को देखने के बाद मेरे अंदर तो यही बात आ रही है, भैया ये तो Bollywood लाइक मटेरियल है, इसको ले जाओ, काहे को सीरियल वीरियल करा रहे हो, लेके जाओ। क्योंकि दोस्तों आज जो है Shalin Bhanot की एक्टिंग का एक अलग ही नजारा हमें देखने को मिलता है। आज जो स्क्रिप्ट लिखी गई थी, जो जिस तरीके से डायरेक्शन था, जिस तरीके से आज की सिनेमेटोग्राफी थी, या फिर आज की जो स्टोरी लाइन थी, ओ my God unbelievable. आज का review ऑनेस्ट लाऊँगा, आप लोगों के लिए लाऊँगा, जहाँ पर बहुत सारी बातचीत जो है मैं करूँगा, ठीक है, चाहे वो ईशा का परफॉर्मेंस हो, चाहे वो हमारी प्यारी सी सेक्सी सी, अ, Monalisa का परफॉर्मेंस हो, यामिनी का, अ, परफॉर्मेंस हो, या फिर अगर बात करें Shalin Bhanot की, या फिर उस लड़की की, अ, जिसको मैं नाम भी याद नहीं रखना चाहता, क्यों ले लिया, किस लिए ले लिया, मैं यही सवाल पूछना चाहता हूँ, वाई, किस लिए? उससे अच्छे और एक्टर्स थे भैया, क्यों खाली हमारा टाइम वेस्ट कराया उसका गंदा परफॉर्मेंस देखने के लिए? चलो खैर कोई बात नहीं, रिलैक्स राहुल, काम डाउन, बात करते हैं Bekaboo की। नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल Telly Khazana में। चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा नाम Rahul Bhoj है, इंस्टाग्राम पे मिलिए मुझसे Rahul Bhoj वन फाइव, बातचीत करेंगे ढेर सारी, राइट। सो दोस्तों ऐसा लग रहा है धीरे धीरे करके, जो मुझे पर्टिकुलरली समझ में आ रहा है, Bekaboo का प्लॉट है ना बहुत सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ आगे बढ़ गया है। Bekaboo में बहुत सारे क्वेश्चंस जो मैं ऑलरेडी अपने पास्ट के रिव्यूज में उठा चुका हूं, आज Shalin Bhanot ने भी बोल दिया, आखिरकार मेरे पिताजी के साथ क्या हुआ था, मेरे भाई अश्वत्थ के साथ क्या हुआ था, मेरी बहन ने उनके साथ क्या किया, आखिरकार ये क्या हुआ, आखिरकार वो क्या हुआ। मैंने कहा भैया यही तो है कुछ बात। और दोस्तों यहाँ पर यही नहीं है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ईशा की मम्मी का, मतलब बेला की मम्मी का जो किरदार है वो बहुत ही, वो एक्ट्रेस बहुत बड़ी है, मतलब, अ, काफी अच्छी उम्र द-, मतलब वो उनकी, अ, Bollywood में, मतलब फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने अच्छा खासा काम किया है, टेलीविजन पे अच्छा काम किया है, तो उनको सिर्फ और सिर्फ ये थप्पड़ खाने के लिए तो नहीं रख सकते, कुछ ना कुछ तो होगा सिनेरियो, राइट। और फाइनली परी की शक्तियाँ आ गई है भैया, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूं, मैं देखना चाहता हूं कि वो जिन्होंने ये इन लोगों ने ब्रह्मास्त्र का जिस तरीके से वीएफएक्स करा है, जिस तरीके से ब्रह्मास्त्र इंस्पायर्ड होकर इन्होंने किया है, वो क्या वीएफएक्स है। और प्लस परी की शक्ति क्या सुनने की है, इसके अलावा क्या क्या है। हाँ, राक्षस की शक्तियाँ उस पर असर नहीं होती है, ये बात हम जानते हैं, परी का खून पी के राक्षस शक्तिशाली हो जाता है, ये भी बात हम जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आज जो मलाइका की शादी में जिस तरीके का ड्रामा हुआ ना, ओ हो हो हो, बड़ा ही मजा आ गया। मैं यहाँ पर उस चश्मिश लड़की का नाम लेना चाहूँगा दोस्तों, जो, आ, लहंगा चोली में आती है, जिसे रानव ने बचाया था, जो कि गिर गई थी भाइयों के उसके लिए। तो दोस्तों वो इतनी गंदी एक्ट्रेस है, मैं क्या बताऊँ, मतलब मुझे वहाँ पे उसकी जान आ रखी है, आफत में है, और वो बंदी, हाँ, मुझे ये हो गया, हाँ, मुझे ये हो गया। अरे यार तुम थोड़ा तो करो, तुम इतने बड़े प्रोडक्शन हाउस में कर रहे हो, कम से कम रिहर्स तो करते हो उस सीन को।
मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। और मैं तो भैया ऑनेस्ट बोलता हूँ और सच के सिवा और कुछ नहीं बोलता हूँ। मैडम नेक्स्ट टाइम आप अगर अगर आप मेरा रिव्यू देखोगी, ठीक है, दिल पे लगी होगी बात, सॉरी टू से, बट लेकिन जो है वो है। सबसे आज जितने भी, मलिका कितना अच्छा काम कर रही है यार, ईशा कितना इंप्रूव हो गई है, ईशा की बात करते हैं। आज जो पर्टिकुलर सीन जो ऐसा वाला था ना, जो ईशा का क्लोजअप था, कैमरा पूरा रिवॉल्व हो रहा था उसमें, उसका एक्सप्रेशंस देखता, क्या सेक्सी एक्सप्रेशंस थे। मुझे ईशा का काम आज बहुत अच्छा लगा। मतलब ईशा हर अपने एपिसोड्स के साथ जो है आगे बढ़ रही है। भैया Shalin Bhanot तो आज एक अलग ही स्वैग में थे, पता नहीं क्या खाकर ये बंदा एक्टिंग करता है, क्या खाकर ये बंदा एक्टिंग करता है। वो जो मस्त एकदम बाइक में लेटा है और वो टिक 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 लाइट को जला बंद जला बंद कर रहा है वो, भैया क्या सीन था वो। Thank you, कम से कम डायरेक्टर साहब को मैं thank you कहना चाहता हूं कि भाई आपने कुछ तो आउट ऑफ the box हटके सोचा और एक्चुअल में Bekaboo में ऐसे प्लीज इसको कंटिन्यू रखना, प्लीज आप एपिसोड छापने के लिए कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी मत दिखाना जैसा नागिन के साथ हो रहा है, right. I felt so bad for Nagin honestly speaking. खैर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो यहां पर आ, वो वाला ड्रामा हुआ वहां पे, ठीक है, मैं रानव के बगैर नहीं रह सकती हूँ मलिका, हाँ मैं उसके बगैर नहीं रह सकती हूँ, तुमने मुझे प्रपोज किया, बहुत अच्छा ड्रामा था, वो ड्रामा पसंद आया। लेकिन यहाँ पे जो रानव ने किया है वो मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो लड़की को कैसे बचाया, उसकी टेक केयर किया और उसके बाद जाके उसको जो है कैपेबल बनाया उसने कि वो आकर यहाँ पर बोले। अब अच्छा है वो लड़की जिंदा रहेगी, उसको राक्षस परेशान नहीं करेंगे। वेल, यहां पर आज जो है टीआरपी में हाइप वाला जो शॉट था, मुझे लगता है कि इसका प्रोमो काटना चाहिए था इनको। जब रानव की शक्तियां वापस आ गई और वो जब मोनिला मोना Monalisa, कामिनी है यामिनी है, मैं बार बार कंफ्यूज हो जाता हूं, जो है जो भी नी है मुझे कमेंट करके बता देना आप। तो दोस्तों उसके साथ जो लड़ाई हुई है भाई साहब क्या सेक्सी लड़ाई थी यार, मजा आ गया देख के, बहुत सुंदर लड़ाई, बहुत ही बढ़िया लड़ाई। और प्लस Shalin Bhanot एक्शन कितना जबरदस्त करता है, जब वो तीनों लड़कों को अपने कजन्स को जब वो पेल रहा था, भाई कितना जबरदस्त एकदम हीरो माफिक एंट्री, पूरा आंखें वांखें वीएफएक्स चलो अच्छा लग रहा है, मुझे लगा कि चलो कहीं इनका नागिन टाइप्स का तो वीएफएक्स नहीं होगा, बट अच्छा लगा यार वीएफएक्स, वीएफएक्स के मामले में बेस्ट लगा, बहुत बढ़िया, तालिया तालिया वीएफएक्स और आप इंप्रूव कर सकते हो। स्पेशली वो दांत है ना, कभी कभार आप देखना नोटिस करना, वो दांत है ना वो अलग ब्लिंक करते हैं, वो कभी इंस्टा फिल्टर्स जैसे नहीं होते हैं जिसमें आंख बड़ी हो जाती है या होठ बड़े हो जाते हैं या फिर आप रोने लग जाते हो, हंसने लग जाते हो, समथिंग लाइक that. तो वो दांत वो जैसे हटाते हो आप हल्का सा थोड़ा सा वो ब्लिंक होता है ना, तो दांत वैसे होते हैं। तो प्लीज थोड़ा सा अगर आप क्लोजअप शॉट ले रहे हो तो उसको अच्छे से बनाओ, क्योंकि वो बहुत देखने में आप इतना बड़ा प्रोडक्शन ले रहे हो, इतने बड़े स्टार्स को ले रहे हो, तो इसमें गलती मत करो, ठीक है। वीएफएक्स से दुनिया को अपनी मुट्ठी में कर लो, मैं तो इतना कहना चाहता हूं। स्टोरी लाइन बहुत इंटरेस्टिंग हो रही है, सारे प्लॉट बहुत अच्छे हो रहे हैं। और प्लस एक चीज मुझे समझ में नहीं आ रही, हमको प्रोमो में दिखाया था, ऐसे प्रोमो में दिखाते हैं कि राक्षस और परी की प्रेम कहानी, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है परी की जब से याददाश्त आ गई है तो ऐसा मुझे फील हो रहा है कि परी बदला लेने के लिए प्यार का ड्रामा करेगी रानव से, क्या ये होगा या फिर सचमुच में प्यार हो जाएगा? क्योंकि मैं चाहता हूं ईशा और वो You know Shalin बहुत क्यूट लगते हैं एक साथ और uh, वो करे मतलब you know एक एक लव एंगल एक रियल लव एंगल बनाए, वरना पता चला वो हलचल की तरह हो जाए वहां पे करीना और you know क्या थे हीरो के नाम अक्षय खन्ना, उनकी तरह ना हो जाए। ओवर एंड ऑल आज का एपिसोड जबरदस्त था, जानदार था, शानदार था। एक भी ऐसा मुझे प्लॉट नहीं लगा जो कि फिट नहीं बैठ रहा है, राइट। जैसे अभी बीच में वो जो हीरा चोरी का था वो थोड़ा सा मुझे मिसप्लेस लगा था, ऐसा लगा था आउट ऑफ रैंडमली आ गया, बट ठीक है, इतना अपन करते चल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये अपन को अच्छा प्रोडक्शन दे रहे हैं, ये अपन को अच्छे एक्टर्स को दिखा रहे हैं, एक्टिंग इंप्रूव कर रहे हैं। साउंड में साउंड में मैं आपको बताता हूं, आज एक बहुत बड़ी गलती हुई है। आ, वो गलती हुई है Monalisa के कैरेक्टर की, जब वो अपने बच्चों को धमका रही होती है, जब वो धमका रही होती है पार्टी से आके, उस समय देखना, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है Monalisa की ऐसी आवाज नहीं है, बट डबिंग में ना उनकी आवाज बहुत दबी दबी सी साउंड कर रही है। तो डबिंग भैया इंप्रूव कर लो, थोड़ा सा इंप्रूव कर लो, और बाकी तो अच्छा कर रहे हो, कम से कम इसको तो इंप्रूव करो। तो आगे स्टोरी लाइन में दोस्तों परी की माँ का कुछ मुझे लग रहा है कैरेक्टर चेंज हो सकता है, प्लस Monalisa के पति का कुछ बहुत बड़ा राज है जो मुझे ऐसा लगता है, है। इसके साथ साथ अब खेल और इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो यस, आपको कैसा लगा आज का एपिसोड मुझे जरूर बताएं। Shalin Bhanot तो भैया अच्छा आ गया as usual again, right. So comment section में जाएं, बिंदास मुझे बताएं, बने रहे चैनल के साथ, देखते रहें Telly Khazana। और प्लीज वो जो लड़की आई थी यार, उसको बोलो बहन थोड़ा सा काम कर ले एक्टिंग पे, इतने बड़े शो पे आ रहे हो, कम से कम कुछ तो कर ले, ठीक है। आप मेरे को ही कांटेक्ट कर लो, मैं बता दूंगा आपको, Rahul Bhoj one five Instagram पे। बाय।